तो गैस इस लड़के का नाम है दिपक पांडे जो कि बिहार से विलोग करता है दोस्तों पता नहीं के से बिहार से और ना चल तक का सफर इतना दूर यह आ गया उसी ने बताया कि वो बिहार से है ज्यादा अच्छा से बात नहीं कर पाता है एक्चुलि पिछले दो महिने से यह हमारे होम टाउन में इधर उदर भटक के भीक मांगे किसी से खाना मांगे एसे ही खाब पीके चल रहा था तो कुछ दिन पहले हम लोग को मिला कि यह बहुत ही खराब अवस्ता में था तो हम लोग ने इसे ले के आया टेक केर किया और पता चला कि इसका अंदर कुछ ब आया क्यूंकि यहाँ पर कुछ-कुछ टेस्ट वगरा कर लेंगे जिसका खर्चा कम होगा उसके बाद हम लोग थोड़ा सा पेशा और डोनेट करके इसे बाहर प्राइवेट मेडिकल में लेके जाएंगे जहाँ पर इसका आगे का इलाज होने वाला है फिलाल तो मेरा साथ भाई और स्लाइन चल रहा है उनका तो आसका दिन दीपक बहुती खराब कंडिशन से गुजर रहा है दोस्तों आपको मैं दीपक को दिखाने के कोशिस करता हूं साइध आप लोग में से अगर कोई भी इसे पेचानते है तो प्लेस आप लोग कोमेंट जरूर करना दीपक म अभी कैसा लग रहा है ठीक है चलो ठीक है ज्यादा बात नहीं कर पा रहा है अभी वह फिजिकली बहुत ही वीक है दोस्तों और बहुत ही कमजोर हो चुका है पाव लोग देखिए इसका एकतम पतला मतला पेट भी देख सकता है अप लोग हमें देखिए बहुत ही कमजोर ह हो चुका है डोक्टर बता रहा था कि डाइरिया हुआ है मैं उपर वाला से यह दुआ मंगता हूँ कि दिपक जल से जल ठीक हो जाए और अटा-कटा तंद्रूस होके फिर से चलने फिरने लग जाए यह दिपक ठीक बानू जी ठीक हो जाए बढ़िया बढ़िया सारा रोडी जितना टेस्ट अर्मलोग ने करा लिया और दीपक को भी डेखे स्लैं लगाते ही और आम से बेठ पारा अभी सुभे तो खड़ा भी नहीं हो सक रहतार लेकिन आवभी अराम से बेठा हुआ है खाना होना आभी खा लिया दिपक ने और अभी देख सकते बाहर जाना हुद चितना हम लोग में टेश्ट कर आया सब लेगनिव था कुछ त्रीटमेंड बाहर होगा भॉलट टेस्टम आए मेधा बहार करना है कहा तो उसी के स recruit हमेंग बाहर जाना पड़े दोस्तों वीडियो में बने रहे हैं मिलते आगले ने ब्लोग में तब तक ले बाबाई